नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपके सामने एक जाने माने शप्स की बायोग्राफी प्रस्तुत कर रहा हूँ आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खूबसूरत स्टाइलिश्ट और बेहतरिन अदाकारा की जीनों ने अपनी खूबसूरती से पूरे हिंदूस्तान को अपना दिवाना बना लिया था इनकी कहानी बहुत ही रुमांचक है इस एक्ट्रेस ने बी गरेड फिल्मों से अपने करियर की शुरुआत की पर कुछ ही वक्त में ये हिंदी सिनेमा की हाइस पेड एक्ट्रेस में शामिल हो गई इनकी एक्टिंग और खूबसूरती दोनों ही दर्शकों के बीच में काफी चर्चित हुई सत्तर और अस्ती के दशक में इन्होंने बहुत सारी सुपरिट फिल्मों में काम किया साथ ही हिंदी फिल्म जगत के कुछ बेहतरी सौंग्स जैसे की शीशा हो या दिल आखिर तूट ही जाता है इन पर ही फिल्म आया गया है आज की इस वीडियो में हम आपको किसी दोर में बोलिवुड की टोप हिरोईनों में शुमार रीना रोई की जिन्दगी की असली कहानी सुनाने जा रहे हैं रीना ने भले ही एक से बढ़कर एक हिट फिल्मों के लिए काम किया हो पर इनकी असल जिन्दगी में जितने उतार चड़ाव रहे हैं उतना शायद ही किसी फिल्म की पटकता में होंगे इन्होंने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में सफलता की उचाईयों को देखने के साथ साथ नीजी जिन्दगी में कई कठिनाईयों को भी देखा इनका सफर इनकी प्रसनेल्टी की तरहें बड़ा ही दिल्चस्प है इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा और जानिये बोलिवुड अमिनेतरी रीना रोई की जिन्दगी से जुड़े अंसुने अंकहे पहलूं को हम आपको यहां उनकी जिन्दगी में अफेर्स ब्रेक अप और उनसे जुड़ी हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जानकरी देने जा रहे हैं आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा वरना कुछ ना कुछ मिस कर जाएंगे रीना रोय का वास्तविक नाम साइरा अली है इनका जनम 7 जनवरी 1957 को मुंबई में हुआ था रीना एक मुस्लिम पिता और हिंदू मा की संतान है शुरुआत में इन्होंने अपना नाम साइरा से बदल कर रूप रखा था पर इनकी पहली फिलम आने से पहले ही इन्होंने अ पाई बहन अपनी मा के साथ ही रहने लगे थे इनकी मा चार बच्चों की परवरिश अकेले करत पाने में असमर्थ थी इसलिए अपने किशोर अवस्था में ही रीना को फिलमों में काम करना पड़ा फिलमों में सबसे पहला ओफर इनको साल 1971 में परसीद फिलम निर्देशक बी आर इशारा ने दिया था इशारा ने उन्हें नई दुनिया नए लोग नाम की फिलम में एक्टर डैनी के ओपोजिट साइन किया था पर उस वक्त बात कुछ नहीं बनी फिलम कुछ दिनों के लिए रुक गई और बाद में इसे दो वर्षों के बाद रिलीज किया गया इसी बीच निर्देशक बी आर इशारा ने अपनी एक और फिलम जरूरत में रिना को कास्ट किया गया दोस्तो इस फिलम में कुछ अपती जनक दरिश्य थे जिनके चलते रिना शुरुआत में इस फिलम को नहीं करना चाहती थी पर बाद में इनोंने फिलम के लिए हामी भ खास की पर बोल्ड सीन के चलते रिना को दर्शकों ने जरूर नोटिस कर लिया था जरूरत फिलम के रिलीज होने के बाद रिना को कई ओफर्स मिलने शुरू हो गए थे उन्हें साल 1973 में चर्चा मिली फिलम जैसे को तैसा से इस फिलम में भी वो बहत ग्लैमर्स और अब के सावन में जी डरे काफी मशूर हुआ था इस गाने को रिना और जितेंदर के साथ भारी बारिश में फिलमाया गया था फिलम जैसे को तैसा के बोक्स ओफिस पर हिट रहने के बाद रिमा की जोली में एक से बढ़कर एक फिलमों के ओफर आने शुरू हो गए पर उन ने 1976 में फिलम नागिन में काम किया बतोर नागिन रिना बेहद खुबसूर्त लग रही थी और साथ ही उनका अभिने भी बहुत शांदर था इस फिलम के बाद रिना इंडस्टरी की टोप एक्टरेस में शामिल हो चुकी थी अभिनेता जितेंदर के साथ उनकी जोड़ी को काफी पसंद किया जा रहा था तबी रिना के जीवन में एक टर्निंग पॉइंट आया दर असल उस समय निर्देशक सुबास गई काली चरन नाम की एक फिलम बनाने जा रहे थे सुबास गई ने अपनी फिलम में अपने दोस्त शत्रुगन सीना को कास्ट करके यह फिलम बन आते थे जिस वज़े से सुबास गई को इस फिलम को पूरा करने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा इसके बाद तो सुबास गई ने कसम खा ली कि वो रिना और शत्रुगन के साथ कभी काम नहीं करेंगे काली चरन एक बलाकबस्टर मूवी रही थी रिना और शत्र शत्रुगन के साथ भी इन्होंने 16 फिलमें की जिसमें 12 फिलमों ने बोक्स ओफिस पर धमाल मचा दिया था अब वो एक के बाद एक जितेंदर और शत्रुगन सीना के साथ फिलमों में काम कर रही थी उनकी हिट फिलमों ने उन्हें हाइस पेड एक्ट्रेस की शरेनी में श जाते थे शत्रुगन सीना ने रीना के साथ अपने रिष्टे को कभी चुपाने की कोशिश नहीं की दोनों अक्सर एक कपल के तोर पर ही देखे जाते थे पर कहानी में टविस्ट तब आया जब शत्रुगन सीना की शादी पूनम सीना से हो गई हाला कि इस शादी के बाद बी शत्रूगन और रीना की दोस्ती में कोई कमी नहीं आई। दोनों की प्रेम कहाने से जुड़े कई किस्से बोलीवूर के गलियारों में मशूर रहे हैं। लंबे वक्त तक शत्रूगन की शादी के बाद भी दोनों के रिष्टे में कोई बदलाव नहीं आया। लेकिन दो शत्रूगन रीना को खामोश कर देते थे। फिर एक दिन ऐसा आया जब रीना को शत्रूगन से रिष्टा तोड़ना पड़ा जब रीना ने शत्रूगन से रिष्टा तो शत्रूगन सीना फूट फूट कर रोए थे। रीना और शत्रूगन सीना की प्रेम कहानी को आज भी बोलिवर में सबसे बड़ी लव स्टोरी माना जाता है अगर हम इनको बोलिवर करियर पर नजर डाले तो इन्होंने संगराम, बारूद, अपनापन, आशा, जानी दुश्मन, बेरहम, अंधा कानून, सनम तेरी कसम, राज तिलक, गुलामी, नसीब, उमर और जखमी जैसी कई सुपरेट फिल्मों में काम किया इनकी आखरी फिल्म थी केपी दत्ता की फिल्म रिफ्यूजी जो की साल 2000 में रिलीज हुई थी दोस्तों अब रुक करते हैं रीना की परसनल लाइफ की और इनका जनम फिल्मों में जूनिर आर्टिस्ट के तोर पर काम करने वाले काली और उनकी पत्नी शारदा रोई के घर हुआ था पर रीना के बच्पन में ही काली और शारदा का डिवर्स हो गया था इस डिवर्स के बाद शारदा अपने चारो बच्चों के साथ अलग हो गई थी और इनके बच्चों ने भी कभी अपने नाम के पीछे पिता का सरनेम नहीं लगाया रीना की दो बहने और एक भाई है इनकी बहनों का नाम बर्खा और अंजु है और इनके भाई का नाम राजा रोय है शत्रुगन सीना से अपने रिष्टे को तोड़ने के बाद रीना ने 1983 में पाकितानी क्रिकेटर और अभिनेता मोसिन खान से शादी कर ली शादी के बाद र रीना ज्यादातर लंदन में रहती थी इन दोनों को एक बेटी हुई जिसका नाम सनम खान रखा गया हालाकि शादी के कुछ दिनों बाद ही रीना और मोसिन में दिखतें शुरू हो गई कहा जाता है कि मोसिन रीना को टाइम नहीं देते थे जिसके चलते इन दोनों का कस्टिडी मोसिन को मिली थी इसलिए रीना को भारत अकेले आना पड़ा पर बाद में शत्रुगन सीना की मदद से रीना अपनी बेटी की कस्टिडी वापिस लेने में कामयाब हुई भारत वापिस आकर रीना ने फिल्मों में कम बैक करने की सोची पर वो सबलता उन्हें न अलवीदा कह दिया है आज वो मुंबई में अपना एक्टिंग इंस्टिटूट चला रही है रीना रोई अपनी बेटी के साथ मुंबई में ही बस चुकी है दोस्तों सफलता की उचाईयों को देखने के लिए रीना ने अपने जीवन में बहुत संगर्च देखा है कभी उनक आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना मतलब